Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे ही होंगे। आज है मंडे, अभी टाइम हो रहा है मॉर्निंग का। मैंने शावर ले लिया है, हेयर वॉश किए हैं, इसीलिए गीले हैं। अभी मैंने क्लच कर लिए हैं और अभी इनको मैं सुखा करना बस पौनी कर लूँगी। और वेट कर रही हूँ, मम्मी आने वाली हैं, मेरी सासू माँ। आज मंडे है ना, हॉलीडे, तो ये घर पर ही हैं, भैया के साथ आ रही हैं। जब वो आ जाएंगी ना तो आप लोगों से मैं उनको मिलवाऊंगी, तो बस उन्हीं का वेट कर रही हूँ। तब तक सोचा आप लोगों से बात कर लेती हूँ और मुझे आप लोगों के साथ कुछ प्रोडक्ट भी शेयर करने हैं स्किन केयर से रिलेटेड। अगर आप लोग चाहते हैं कि हमें ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े और हमारे फेस पर अच्छा खासा ग्लो आ जाए, क्योंकि फेस्टिवल्स भी आने वाले हैं, तो अपनी स्किन की केयर करना भी ज़रूरी है। मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ये तीन Face Pack जो कि हैं ऑरिगेंज के, और इनके प्रोडक्ट ऑलरेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, इसीलिए मुझे पता है कि इनके जो प्रोडक्ट हैं काफ़ी अच्छे होते हैं। सो मैं प्रेफर करूँगी कि आप इनके प्रोडक्ट ले सकते हैं। ये बिल्कुल प्योर एंड नेचुरल है, केमिकल फ्री है। मैं आप लोगों को इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है मैं यूज कर चुकी हूँ, मुझे इनका रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिला है, तो इसीलिए मैं आप लोगों से बोल रही हूँ। मैं ये तीन Face Pack आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो इन तीनों को ही मिक्स करके मैंने Face Pack बनाया था, अपने फेस पर अप्लाई किया था और आप मेरे फेस का ग्लो भी देख सकते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करूँगी ऑरिगेंज के ORANGE पील पाउडर की। तो सभी जानते हैं कि पहले के टाइम में जो है ना संतरे के छिलके को सुखाते थे, सुखाने के बाद उनका पाउडर बनाते थे, फिर अपने फेस पर अप्लाई करते थे Face Pack बनाकर। तो अब आज के टाइम में इतनी झंझट कौन करता है और कोई करना भी नहीं चाहता है, किसी के पास टाइम भी नहीं है। तो उसके लिए बेस्ट है कि हम जो है ना ये रेडीमेड ORANGE पील पाउडर लें और कुछ भी नहीं करना है, ये पाउडर फॉर्म में आता है, बस आपको जो है इसको घोलना है और अपने फेस पर अप्लाई करना है, कोई झंझट नहीं है और इसका रिजल्ट आप खुद से ही देख पाएंगे। ये जो ORANGE पील पाउडर है ये हमारी स्किन पर as a moisturiser, as a scrub, as a cleanser की तरह काम करता है। हमारी स्किन टोन को बढ़ाता है, स्किन को ब्राइट करता है, क्योंकि ORANGE पाउडर में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, तो इसीलिए ये हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है।
ये है ऑरिगेंज का pure and natural premium orange peel powder, no added chemical, हमारी स्किन की नेचुरल केयर करता है, आप देख सकते हैं। और ये जो है हंड्रेड एम एल का कंटेनर है, तो इस तरह के प्लास्टिक के कंटेनर में ये आएगा और इसकी क्वांटिटी काफ़ी है, काफ़ी टाइम तक चल जाएगी। पीछे यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि इसके क्या बेनिफिट हैं और इसको हमें कैसे यूज करना है। ये हमारी स्किन को ब्राइट बनाता है और नेचुरल क्लींजर, मॉइस्चराइजर, स्क्रब की तरह ये काम करता है। अगर आपके फेस पर ब्लैक हेड्स हैं तो उनको भी ये रिड्यूस करता है। तो ये काफ़ी अच्छा है ORANGE पील पाउडर। और प्राइस यहाँ पर मेंशन की हुई है 247, लेकिन आपको इतना पे नहीं करना है। जो लिंक मैं आपको दूंगी वहाँ पर काफ़ी अच्छे डिस्काउंट चलते हैं Flipkart और Amazon पर, आप वहाँ से जाकर इसको बाय करेंगे तो काफ़ी अच्छा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा।
दूसरा जो Face Pack है वो है रोज़ पेटल पाउडर। तो ये पाउडर भी हमारी फेस के लिए काफ़ी अच्छा है। ये भी जो है गुलाब की पंखुड़ियों को सुखाकर बनाया जाता है। तो रेडीमेड अगर आपको प्योर एंड नेचुरल मिल रहा है तो इसमें सोचने की कोई बात ही नहीं है। तो ये जो है हमारी स्किन को सन डैमेज से बचाता है, एज ए क्लींजर की तरह काम करता है और हमारी स्किन पर जो भी झुर्रियाँ हैं या हमारी स्किन डल लग रही है तो ये सारी प्रॉब्लम्स आपकी दूर हो जाएँगी। और जो भी हमारे फेस पर एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसको ये रिमूव करता है।
ये है ऑरिगेंज का pure and natural premium rose petal powder, no added chemical, कल नेचुरल स्किन केयर की तरह ये काम करता है और इसके बेनिफिट और इसको कैसे यूज करना है सब पीछे मेंशन किया हुआ है। इसमें भी विटामिन सी पाया जाता है और ये हमारी स्किन को सन डैमेज से बचाता है, नेचुरल क्लींजर की तरह काम करता है। हमारे फेस पर जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसको ये रिमूव करता है। हमारी स्किन डल है, झुर्रियाँ हैं तो उन प्रॉब्लम्स को भी ये दूर करता है। तो इसकी क्वांटिटी भी आप देख सकते हैं, इस तरह से ये आएगा और इसकी प्राइस यहाँ पर मेंशन की हुई है टू नाइन्टी सेवन, लेकिन आपको इतना पे नहीं करना है। जैसे कि मैंने आपसे बोला, जो लिंक दूंगी वहाँ से आप इसको ले सकते हैं। ये सेल्फ लाइफ दी हुई है ट्वेंटी फोर मंथ्स, आराम से आप इसको काफ़ी टाइम तक यूज कर सकते हैं।
तीसरा जो Face Pack है वो है MULTANI मिट्टी। तो MULTANI मिट्टी हमारी फेस के लिए कितनी अच्छी होती है ये सभी जानते हैं, बताने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हमें पाउडर फॉर्म में मिलती है। अगर हम MULTANI मिट्टी जो है हम डेले में आती है वो लेकर आते हैं, फोड़ते हैं, फिर उसको गला कर रखते हैं, तो ये सब नहीं करना है। इसमें इसको निकालना है और घोलना है और फेस पर अप्लाई करना है। तो कितना आसान है। और वो जो है ना जम भी जाती है अगर हम उसको ऐसे रख देते हैं, लेकिन ये जो है ना इस तरह के कंटेनर में पैक होके आएंगे।
ये है ऑरिगेंज के pure and natural MULTANI mitti powder, no added chemical, natural skin care की तरह काम करता है। और बस तो MULTANI मिट्टी हमारे फेस के लिए वैसे ही काफ़ी अच्छी होती है। इसको तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं, Face Pack में मिक्स करके भी लगा सकते हैं। इसकी प्राइस दी हुई है टू हंड्रेड सेवन रुपीज़। जो लिंक मैं दूंगी वहाँ से आप इसको ले सकते हैं, काफ़ी अच्छे डिस्काउंट पा सकते हैं।
पैकेजिंग की बात करूँ तो बहुत अच्छी पैकेजिंग है तीनों की, जो कि प्लास्टिक के कंटेनर में है और क्वांटिटी भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी, आप देख सकते हैं। तो ये जो है ना काफ़ी टाइम तक चल जाएगा। तरह से इनका जो है ना ढक्कन दिया हुआ है, इसको मैंने यूज कर लिया है, इसीलिए ये ओपन है। इनकी जो खुशबू है ना बहुत ज़्यादा अच्छी है, बिल्कुल ORANGE की खुशबू आ रही है इसमें, बिल्कुल ROSE की खुशबू आ रही है। बस इन तीनों पाउडर को हमें मिक्स करना है, Face Pack बनाना है और अपने फेस पर अप्लाई करना है। तो मैं आप लोगों को बताती हूँ कैसे अप्लाई करना है।
तो चलिए बना लेते हैं सबसे पहले Face Pack. उसके लिए मैंने ली है एक बाउल और यहाँ पर जो भी Face Pack हैं उनके डब्बों में से मैं जो है हाफ हाफ स्पून पाउडर लेती जाऊंगी और बस इनको हमें जो है ना घोल लेना है। तो मैं ROSE वाटर के साथ इनको घोलूंगी। अगर आप चाहें तो सिंपल पानी से भी घोल सकते हैं या आप कच्चे दूध से घोल सकते हैं, दही डालकर घोल सकते हैं, ये आपके ऊपर है। लेकिन मैं जो है गुलाब जल डालकर इसको घोल लूँगी। तो बस मैंने यहाँ पर तीनों में से हाफ हाफ स्पून ले लिया है और गुलाब जल डालकर इसको घोल लूँगी। अगर आप नेक पर भी लगाना चाहते हैं तो आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ फेस पर ही लगाऊँगी। उस हिसाब से मैंने हाफ हाफ स्पून लिया है और बस अच्छे से इसको घोल लिया है। तो जो Face Pack है वो बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब इसको कर लेते हैं फेस पर अप्लाई। तो मैंने जो है अपने फेस को कर लिया है वॉश, वही मैं आप लोगों को बता रही हूँ। फेस पर कुछ भी नहीं लगा होना चाहिए जब हम ये Face Pack अप्लाई करें। फेस को वॉश कर लें, उसके बाद इस Face Pack को अप्लाई करें। तो, तो आप चाहें ब्रश की हेल्प से इसको लगा सकते हैं, लेकिन मैं जो है फिंगर्स की हेल्प से ही अपने पूरे फेस पर इसको लगा लूँगी। और कम से कम हमें 15 से 20 मिनट के लिए इसको लगे हुए छोड़ देना है। इंतज़ार नहीं करना है कि पूरा जब Face Pack सूख जाएगा उसके बाद ही हमको इसको वॉश करना है। सिर्फ हमें 15 से 20 मिनट लगे रहने देना है। तो बस यहाँ पर मैंने पूरे फेस पर जो है Face Pack अप्लाई कर लिया है। अब इसको मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी 15 से 20 मिनट के लिए और आप लोगों से मिलती हूँ फेस वॉश करने के बाद। आफ्टर 15 मिनट बाद मैंने कर लिया अपने फेस को वॉश। मैंने पोंछा भी नहीं था, आपके सामने ही मैं अपने फेस को साफ़ कर रही हूँ। आप देख सकते हैं पोंछ रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि स्किन पर कितना अच्छा ग्लो आया है। फर्स्ट टाइम मैंने इसको लगाया है, लेकिन अगर आप 2 से 3 बार इसको लगाएंगे तो सोचिए कितना अच्छा रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। फेस पर अभी कुछ भी नहीं लगा है और आप देख सकते हैं फिर भी जो फेस है ना कितना अच्छा लग रहा है, ग्लो कर रहा है।
मैंने आपको बता दिया है कि इन Face Pack को हमें कैसे यूज करना है, कैसे अप्लाई करना है फेस पर। तो आप भी origenzfacepack के ये Face Pack मंगा सकते हैं। इनका बाय लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाकर इनको ख़रीद सकते हैं, बाय कर सकते हैं और आपको काफ़ी अच्छे डिस्काउंट मिल जाएंगे। तो बस यही मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना था। चलिए मिलती हूँ थोड़ी देर बाद।
अभी मैं आ गई हूँ किचन में, टाइम हो रहा है सुबह के 11। तो बस यहाँ पर चाय को बनने के लिए रख रही हूँ। आज मंडे है तो मैं शावर लेने के बाद ही चाय पीती हूँ, तो बस इसीलिए अभी बना रही हूँ। और वैसे भी मम्मी को आना था, मेरी सासू माँ को, तो मैंने और नहीं बनाई थी कि जब वो आ जाएंगी ना तभी बना लूँगी, सभी लोग साथ में बैठकर चाय पी लेंगे। तो बस मम्मी आ चुकी हैं, मम्मी पौने ग्यारह बजे आ गई थी। तो बस चाय में मैंने कुछ तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं और अदरक के साथ काली मिर्च ली है, 3 से 4 और 2 लौंग ली हैं, उन्हीं को कूट कर डाल दूँगी और बस इसको अच्छे से बॉईल होने दूँगी। चाय बनकर तैयार हो चुकी है। तो बस यहाँ पर मैं सभी के लिए वही छान रही हूँ। और चाय पीने के बाद जो है मैं फिर से आ गई हूँ किचन में। अभी टाइम हो रहा होगा 12 बजे का। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ आलू के पराठे।
मम्मी खाएँगी और ये भी खाएँगे। तो इसीलिए मैंने जो है आलू मॉर्निंग में ही बॉईल कर लिए थे, क्योंकि मुझे पता था मम्मी को भी आना है और इनको भी अच्छे लगते हैं आलू के पराठे। तो इसीलिए बस मैं वही बना रही हूँ और मम्मी साथ में ही किचन में खड़ी हुई हैं और उनको जो है ना मैंने पानी दिया है थोड़ा सा गर्म करके, वही वो पी रही थी, क्योंकि उनको हल्की सी खांसी हो रही है, मौसम वगैरह भी चेंज हो रहा है ना, एकदम से अभी मौसम थोड़ा सा ठंडा हो गया है। तो इसीलिए मैंने उनको जितनी बार भी पानी दिया पीने के लिए थोड़ा सा गर्म करके ही दिया, गुनगुना दिया। मैं उनसे यही बोल रही थी कि अब घर पर भी पानी जो है ना गर्म ही पीना और फ्रिज का पानी मत पीना, क्योंकि उससे जो है ना खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी। इसीलिए मैंने चाय में काली मिर्च, लौंग, तुलसी के पत्ते, अदरक तो डालती हूँ, ये सब डालकर बनाई थी ताकि इससे जो है ना मम्मी को आराम मिलेगा। और यहाँ पर मम्मी मुझे कुछ बता रही थी, वो जो है ना प्लेट, थाली वगैरह और ग्लास वगैरह लेकर आई थी, तो उसी बारे में बता रही थी और कुछ बास्केट वगैरह उनको लेकर आना है तो वही मुझसे बोल रही थी।
अगर
उनको कुछ समझ में नहीं आता है ना तो वो मुझसे पूछ लेती हैं और बस हम सास बहू मिलकर किचन में कर रहे हैं ढेर सारी गपशप। अब एक साथ होंगे तो बातें तो होंगी, बस वही है। और एक बात है कि मेरी सासू माँ हमेशा मेरी तारीफ़ करती हैं कि मैं घर को काफ़ी क्लीन रखती हूँ, यहाँ तक कि किचन में जो कंटेनर वगैरह भी है ना वो भी हमेशा बोलती हैं कि साफ़ रहते हैं, काफ़ी क्लीन रखती हूँ मैं। तो आप लोग भी हमेशा तारीफ़ करते हो इस चीज़ के लिए कि घर नीट एंड क्लीन रहता है, किचन हमेशा नीट एंड क्लीन रहती है। तो आपके साथ साथ मेरी सासू माँ, मेरे ससुराल वाले, इवन मेरी जो ननंद हैं, भांजी हैं, वो भी हमेशा तारीफ़ करती हैं इस चीज़ के लिए कि मैं घर को काफ़ी क्लीन रखती हूँ और काफ़ी अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखा है। तो इस चीज़ के लिए तो हमेशा मेरे ससुराल वाले, मेरी सासू माँ मेरी तारीफ़ करती हैं। तो मम्मी जब भी किचन में आती हैं ना, वो कंटेनर वगैरह देखते हैं तो यही बोलते हैं कि हमेशा जो सारे कंटेनर हैं वो साफ़ रहते हैं, किचन क्लीन रहती है। तो काफ़ी अच्छा लगता है जब कोई तारीफ़ करता है और ख़ासकर सासू माँ तारीफ़ करें ना तो और ज़्यादा खुशी होती है, क्योंकि ज़्यादातर ना सासू माँ को टोकना पड़ता है बहुओं को कि ऐसा नहीं ऐसा करो, ऐसा नहीं ऐसा, लेकिन मेरी सासू माँ को मुझे टोकने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ी है। मैं यहाँ भी ऐसी क्लीनिंग करती हूँ, ससुराल में थी तब भी ऐसी क्लीनिंग करती थी और अभी भी वहाँ जाती हूँ ना तो ऐसे ही काम करती हूँ, इसीलिए मम्मी को कभी भी मुझे टोकने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और वो काफ़ी खुश रहती हैं मेरी इस आदत से। और बस पराठे बनकर तैयार हो चुके हैं, तो मैं इनको दे आई थी पहले प्लेट लगा के और मैंने मम्मी को भी दे दी है, तो वो लोग साथ में बैठकर खा रहे हैं। और साथ में मैंने बनाई है मटर पनीर की सब्ज़ी, तो उसको भी गर्म कर लिया था, वही मैंने रख के दी है पराठों के साथ में। और और पराठे बनाकर तैयार कर रही हूँ, तो मैं देती जाऊँगी क्योंकि जो पराठे हैं ना वो गर्म ही अच्छे लगते हैं खाने में। तो मैं एक एक गरम गरम पराठा उनको दे रही हूँ, इकट्ठे मैंने बनाकर नहीं रखे।
धीरे धीरे खा रही हूँ। हाँ।
एक और खा। यहाँ पर मम्मी कर रही हैं लंच और साथ में ये भी बैठे हुए हैं, ये भी खा रहे हैं। माँ बेटे दोनों बैठकर एक साथ खाना खा रहे हैं और इन्होंने भी मॉर्निंग से कुछ नहीं खाया था तो यही इनका लंच हो गया और ब्रेकफास्ट हो गया। बोलती हूँ लेकिन फिर भी इन्होंने नहीं खाया था तो बस अभी साथ में बैठकर ये लोग खा रहे थे। यहाँ पर ये हैं कुछ मेडिसिन जो कि भैया दे के गए हैं। जो मेरे सबसे छोटे वाले देवर हैं ना, वो मेडिकल लाइन में है, डॉक्टर हैं, पहले भी मैंने आप लोगों को बताया है। तो वही जो है ना, हम लोगों को कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो घर पर ही जो है ना दवाई वगैरह दे देते हैं, हमको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसीलिए वो जो है ना मम्मी को ये सब दवाई देकर गए हैं और ये समझा रहे थे कि कैसे कैसे खाना है। वो जो है ना इधर ही आए थे घर पर और देकर चले गए हैं। तो बस यहाँ पर मम्मी को बता रहे थे ये कि कैसे खाना है, कब खाना है। और आज मंडे है तो मम्मी जो है ना मंडे के दिन ही ज़्यादातर आती हैं क्योंकि इनका हॉलीडे रहता है। जो भी मेरे रेगुलर्स व्यूअर्स होंगे उनको पता होगा कि मंडे को मेरे हस्बैंड का हॉलीडे रहता है, संडे को नहीं रहता है। तो बस मम्मी इसीलिए मंडे को आती हैं, ज़्यादातर बीच में आती हैं लेकिन बहुत कम। उनका मंडे फिक्स है कि मंडे को ये घर पर रहते हैं। ये रहता है ना कि ऑफिस वगैरह जाना नहीं है, फिर जाएंगे आएंगे, तो बस हॉलीडे पर तो घर पर ही रहते हैं। तो इसीलिए वो ज़्यादातर ना मंडे को ही आती हैं हमसे मिलने के लिए। और मम्मी आती है ना तो काफ़ी अच्छा लगता है, पूरा दिन पता ही नहीं चलता है कैसे निकल जाता है, क्योंकि बातें करते रहते हैं और ऐसे ही जो है ना टाइम निकल जाता है। अभी टाइम हो रहा है इवनिंग का, शाम के चार बज चुके हैं। तो मैं आ गई हूँ किचन में। यहाँ पर जो भी बर्तन वगैरह रखे थे ना, पराठे वगैरह बनाए थे और भी जो बर्तन थे चाय वगैरह के, वो मैंने क्लीन नहीं किए थे, ऐसे ही रख दिए थे क्योंकि मम्मी के साथ बैठी थी, बातें वगैरह कर रही थी। तो मैंने सोचा था कि चलो इनको मैं बाद में साफ़ कर लूँगी। तो बस अभी मैंने सोचा चलो बर्तन भी साफ़ कर लेते हैं, साथ ही साथ मैंने चाय को भी बनने के लिए रख दिया है क्योंकि इवनिंग का टाइम भी हो चुका है। हम लोग साथ में बैठकर चाय भी पी लेंगे। तो मैंने जो है ना चाय में वही अदरक, तुलसी, लौंग, काली मिर्च ये सब डालकर ही फिर से बना रही हूँ चाय। तो चाय भी बॉयल हो रही है, मैंने चढ़ा दिया है। तब तक ये जो बर्तन वगैरह हैं मैंने सोचा कि इनको मैं साफ़ कर लेती हूँ। वैसे मैं इस तरह से बर्तन छोड़ती नहीं हूँ, चाहे लंच हो चाहे ब्रेकफास्ट के हों, या अगर मैं किचन में काम करती हूँ ना तब भी मैं इनको हाथों हाथ क्लीन करती रहती हूँ। लेकिन आज ऐसी आलस खा गई, सोचा चलो बाद में कर लूँगी, मम्मी के साथ बैठ लेते हैं। और यहाँ पर जो है ना मैं निकाल रही हूँ नमकीन और बिस्किट खाने के लिए, और चाय भी जो है ना बॉयल हो चुकी है तो बस उसको मैं छान लूँगी। यहाँ पर हम लोग सभी बैठकर एंजॉय कर रहे हैं अपनी इवनिंग की चाय। सो आप लोग भी हमारे साथ इवनिंग की चाय बनाकर पी लीजिए। और बस चाय पीने के बाद कुछ टाइम और मम्मी बैठी थी, उसके बाद जो है ना साढ़े पाँच बजे के करीब मम्मी चली गई थी। ये मम्मी को छोड़ आए थे घर पर। मम्मी जब भी आती है ना तो हमारा रूटीन ऐसे ही रहता है, बहुत जल्दी टाइम निकल जाता है।
पता ही नहीं चलता है। सोचिए मॉर्निंग से इवनिंग हो गई और बिल्कुल भी पता नहीं चला कि टाइम कैसे निकल गया। बैठे रहते हैं, बातें वगैरह करते रहते हैं तो दिन कब निकल जाता है पता ही नहीं चलता है। अभी टाइम हो रहा है नाइट का और अब मैं आप लोगों से मिल रही हूँ इवनिंग के बाद से। तो मैं बनाने वाली हूँ डिनर और आज मैं सिंपल दाल चावल बना रही हूँ। ये बोल रहे थे कि सिर्फ दाल और चावल बना लो, तो बस वही मैं बनाने वाली हूँ, चपाती वगैरह नहीं बनाऊँगी। तो मैं यहाँ पर लगा रही हूँ दाल में तड़का। दाल मैंने पहले ही बॉईल कर ली है। उसी के लिए कढ़ाई में ऑयल ऐड कर दिया था। ऑयल गर्म होने के बाद उसमें डाल दिया था जीरा, साथ में ही डाल दी थी दो से तीन कुटी हुई लहसुन की कलियाँ, वो फ्राई हो गए। उसके बाद यहाँ पर मैंने डाल दी है कटी हुई प्याज और हरी मिर्च, इनको भी मैं फ्राई कर लूँगी। उसके बाद इसमें मैं ऐड कर दूँगी एक कटा हुआ टमाटर। आज मैं बनाने वाली हूँ रेड मसूर की दाल, तो उसको ही मैंने बॉईल करके रख दिया है और बस प्याज और हरी मिर्च अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब इसमें मैं डाल दूँगी एक कटा हुआ टमाटर, अच्छे से चला लूँगी और साथ ही मैं इसमें मैं डाल दूँगी कुछ करी पत्ते। तो मेरे पास सूखे करी पत्ते अवेलेबल हैं जो कि मैंने स्टोर करके रखे हैं, वही मैंने यहाँ पर ऐड कर दिए हैं दस से बारह। अच्छे से मिक्स कर दूँगी और बस इसमें मैं साथ ही में डाल दूँगी सूखे मसाले। तो वही बेसिक मसाले जाएंगे, रेगुलर मसाले, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। हल्दी पाउडर वैसे मैंने दाल में भी डाला था बॉईल करते टाइम, इसीलिए थोड़ी सी ही डाली है। और बस पानी डालकर मसाले को अच्छे से भून लेना है और बस उसके बाद जो है इसमें दाल ऐड कर दूंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुन चुका है, कढ़ाई में लगने लगा है, ऑयल छोड़ दिया है उसने। तो बस इसमें अब मैं डाल दूंगी दाल और बस अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक तो उबाल आने दूंगी तो हमारी जो दाल है वो बनकर तैयार हो जाएगी। साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी हरा धनिया, मेरे पास सूखा हरा धनिया अवेलेबल था, वही इसमें मैं कट करके ऐड कर दूंगी और बस दाल जो है रेडी है। साथ ही मैं मैं बनाने वाली हूँ जीरा राइस, क्योंकि ये सिंपल राइस कम पसंद करते हैं तो मैंने सोचा कि चलो जीरा राइस बना लेते हैं। उसी के लिए कुकर में ऑयल ऐड कर दिया था। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें मैंने डाल दिया है जीरा, साथ ही में डाल दी है चार से पाँच खड़ी काली मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा और दो तेज़पत्ते तोड़कर मैंने ऐड कर दिए हैं। इनको थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। उसके बाद इसमें मैं ऐड कर दूँगी राइस। तो राइस जो है मैंने वॉश करके पहले ही रख दिए थे, उन्हीं को यहाँ पर ऐड कर देना है और अच्छे से चला लूँगी। चपाती नहीं बना रही हूँ, इसीलिए मैंने सोचा कि चलो जीरा राइस बना लेते हैं ताकि इनका भी पेट भर जाएगा। और आज जो है ना हमारा हल्का फुल्का खाने का मन था, चपाती वगैरह खाने का मन नहीं था। और वैसे मुझे तो दाल राइस काफ़ी पसंद है खाना। तो बस यहाँ पर मैंने राइस ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें मैं डाल दूँगी पानी जितनी ज़रूरत है और साथ ही मैं डाल दूँगी नमक।
अच्छे से मिक्स कर दूँगी और बस कुकर बंद कर दूँगी। तो जीरा राइस बनकर तैयार हो जाएँगे। तो यही है आज का हमारा सिंपल सा डिनर। आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ खाने के लिए, जिसको भी दाल राइस खाना पसंद है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस ब्लॉग को भी यहीं पर एंड करते हैं। अगर आज का ये ब्लॉग आप लोगों को पसंद आया हो सो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो को वॉच कर रहे हैं, साथ में ही नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर दीजिएगा। तो यहाँ पर जीरा राइस बनकर तैयार हो चुके हैं, वही मैं आप लोगों को कुकर ओपन करके दिखा रही हूँ और कितने बढ़िया खिले खिले हुए राइस बने हैं। तो बस यही था आज का मेरा रूटीन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.